हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि YouTube video editing कैसे किया जाता है। फ्रेंड्स, अगर आप भी YouTube video editing करना सीखना चाहते हैं तो आज की वीडियो में हम यही सीखने वाले हैं कि YouTube के लिए video editing कैसे किया जाता है और किस एप्लीकेशन से किया जाता है। तो फ्रेंड्स, हम आपको फाइनली ले चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर और वहाँ पर ले चलने के बाद से फ्रेंड्स हम सिखाएंगे आपको कि आप अपनी यूट्यूब वीडियो कैसे एडिट कर सकते हो, वो भी अपने मोबाइल फ़ोन से। तो फ्रेंड्स चलिए चलते हैं।
दोस्तों फाइनली हम अपने मोबाइल स्क्रीन पे आ गए हैं और यहाँ आने के बाद से फ्रेंड्स मैं आज kinemaster एप्लीकेशन का यूज़ करके video editing आपको सिखाने वाले हैं। तो यहाँ से kinemaster एप्लीकेशन को हम ओपन कर लेंगे और जैसे ही ओपन करेंगे फ्रेंड्स कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। तो आपको सिंपली यहाँ पे प्लस के बटन पे क्लिक करना है और जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स आपको फर्स्ट वाला रेशियो 69 का रेशियो जो है इस पर क्लिक करना है। और जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स आपको सिंपली आपने जो भी वीडियो रिकॉर्ड करके रखे हैं उसे एडिट करना चाहते हैं तो आपको सिंपली क्या करना है, मीडिया पे क्लिक करना है और यहाँ से उस वीडियो को ले लेना है जहाँ पे रखे हैं, जिस फोल्डर में रखे हैं वहाँ से उस वीडियो को सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ से हम अपनी वीडियो को सेलेक्ट कर लेते हैं और ओके पे क्लिक कर देंगे। अब फ्रेंड्स क्या करना है, अब इसमें देखेंगे कि हमारी वीडियो स्टार्ट हो रही है तो कितना मतलब पार्ट जो है फालतू किया और कहाँ से मतलब स्टार्ट हो रहा है ये देखना है। तो इसे जूम कर लेंगे यहाँ से स्क्रॉल करके दोनों साइड से। देखिए अब देखेंगे कि हमारी वीडियो स्टार्ट कहाँ से हो रही है। देखिए यहाँ से स्टार्ट हो रही है तो इसको क्या करेंगे, कट कर लेंगे, आगे वाला पार्ट जो है कट कर लेंगे इस तरह, ओके कर देंगे। और सेम प्रोसेस यहीं पीछे भी करना है। देखिए आप से देख लेंगे कि हमारी वीडियो कब मतलब कितने लेंथ मतलब कब ख़त्म हो रही है। देखिए यहाँ से हमारी वीडियो ख़त्म हो गई, यानी इतना जो पार्ट है फालतू के बच रहे हैं। तो क्या करेंगे फ्रेंड्स, सिंपली जहाँ ख़त्म हो रही है वहाँ पे स्टॉप करेंगे और क्लिक करेंगे और कैंची पे क्लिक करना है और थर्ड वाले नंबर पे यहाँ पे क्लिक कर देना और इसे डिलीट कर देना है। और डिलीट करने के बाद से फ्रेंड्स आप क्या करना है, सिंपली ये जो वीडियो है इस पर क्लिक करना है और इसका जो साउंड है 200 कर लेना है। और 200 करने के बाद से फ्रेंड्स आपको क्या करना है, इसमें देखिए यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करना है और यहाँ से क्या करना है, ऑडियो फेड आउट, इस पर इसको जीरो कर देना है, ओके कर देना है। अब इसमें चाहते हैं फ्रेंड्स कि आप जो सब्सक्राइब बटन का आइकन होता है उसको लगाना, तो आपको क्या करना है, सिंपली जो ग्रीन स्क्रीन वाला सब्सक्राइब बटन होता है उसको यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना। तो लेयर पे क्लिक करना है और मीडिया पे जाना है। हमने पहले इसे मतलब ग्रीन स्क्रीन वाला जो सब्सक्राइब बटन है उसे बना रखे हैं तो उसको सेलेक्ट कर लेंगे। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का दिखेगा। तो इसे हम देखिए यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे, क्रोमा की पे जाएंगे, इसे इनेबल कर देंगे और इसे फिफ्टी फिफ्टी कर देंगे, ओके कर देंगे। अब देख सकते हैं फ्रेंड्स कुछ इस तरह का दिखेगा। तो सिंपली हम इस पर क्लिक किया और इसको थोड़ा छोटा करेंगे और यहाँ पे नीचे की तरफ कोने में लगा देंगे और ओके कर देंगे। तो आप देख सकते हैं किस तरह प्ले हो रहा है।
हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि यूट्यूब।
तो देखिए फ्रेंड्स कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। तो आपको सिंपली क्या करना है, इसका जो साउंड है बेल आइकन यानी तो उसको थोड़ा कम कर लेना है। देखिए यहाँ पे हम कम कर लेते हैं और ओके कर दें तो हमारी ये जो है ये सेट हो चुकी है। तो अब इसमें अगर आप चाहते हैं बैकग्राउंड म्यूजिक भी लगाना तो आप बैकग्राउंड म्यूजिक भी लगा सकते हैं। उसके लिए आपको ऑडियो पे क्लिक करना है और सिंपली आप जहाँ पे जिस फोल्डर में अपनी ऑडियो को रखे हैं, तो फ्रेंड्स मैं एक बात और बता दूं को आपको वही वाला ऑडियो यूज करना है जिस पे मतलब आपको कोई भी कॉपीराइट मतलब नहीं आए। तो आपको सिंपली क्या करना है, यूट्यूब पे जाना है। यूट्यूब पे जाने के बाद से यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी होता है, वहाँ से आप म्यूजिक डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ से डाउनलोड करेंगे तो आपको कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा। तो वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए, हम भी वहीं से डाउनलोड कर रखे हैं। तो सिंपली वहाँ से डाउनलोड कर लेना है और उसके बाद से मैं उस फोल्डर में जाता हूँ जहाँ पे रखा हूँ नो कॉपीराइट म्यूजिक। यहाँ से हम उस म्यूजिक को सेलेक्ट कर लेंगे। देखिए यहाँ पे क्लिक किया और उस म्यूजिक को सेलेक्ट करके यहाँ पे प्लस पे क्लिक कर दिए, ये आ गया, ओके कर देंगे। अब क्या करना है फ्रेंड्स, इसकी जो साउंड है इसको हम 15 के लगभग कर देंगे। देखिए यहाँ पे 14 रहने देंगे, ओके कर देंगे। अब प्ले करके देख लेते हैं किस तरह का आवाज़ आ रहा है।
editing कैसे किया जाता है और किस एप्लीकेशन से किया जाता है। तो फ्रेंड्स हम आपको फाइनली ले चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पे।
तो आप देख सकते हैं ये हमारी वीडियो जो है पूरी तरह कंप्लीट यानी एडिटिंग हो गई है। अब हमको इसमें कुछ करना नहीं है। अब सिंपली क्या करना है फ्रेंड्स, आपको इसे सेव करना है। तो आपको क्या करना है, यहाँ से शेयर पे क्लिक करना है और जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए फुल एच डी पे हमने इसको सेव मतलब सेलेक्ट कर रखे हैं। तो आपको फुल एच डी पे ही कर लेना है कि आपकी वीडियो की क्वालिटी जो है मतलब फुल एच डी में अच्छा लगे। तो देखिए यहाँ पे फुल एच डी पे क्लिक किए हैं। अब इसे क्या करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे एक्सपोर्ट पे क्लिक करके हम सेव कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए एक्सपोर्ट पे क्लिक कर रहे हैं और जैसे ही एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे हमारी वीडियो सेव होना शुरू हो गई। तो फ्रेंड्स आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया हो। वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।